Hey guys, welcome to my kitchen that is Dhasmana kitchen. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ ऑल पर्पज़ इंस्टेंट chutney की रेसिपी, जो कि स्पेशली खाई जाती है नॉनवेज के साथ या किसी भी स्नैक के साथ आप इसे यूज़ कर सकते हैं, लाइक पकोड़ा, समोसा या फिर टिक्की के साथ। और आप सैलेड बनाते हैं तो उसमें भी इस chutney को यूज़ कर सकते हैं। ये बनाने में बहुत ही ईजी है और खाने में ये इतनी ज़्यादा टेम्पटिंग होती है कि अगर आप एक बार इस chutney को ट्राई करेंगे तो गारंटीड आप इसका स्टॉक घर पर कभी भी ख़त्म नहीं होने देंगे। तो चलिए झटपट शुरू करते हैं प्रोसीजर। तो chutney बनाने के लिए मैंने यहाँ पर पाँच से छः पालक के पत्ते लिए हैं, थोड़ा सा लिया है मैंने हरा धनिया और थोड़े से लिए हैं पुदीना के पत्ते। तो इसका रेशियो मैं आपको समझा देती हूँ। पालक हमें बहुत थोड़ा सा लेना है और जितना हम पुदीना लेंगे उसका डबल हमें लेना है धनिया। तो यहाँ पर मैंने एक छोटा पीस अदरक का लिया है, थोड़ी सी मैंने ली है लहसुन की कलियाँ और चार छोटी वाली मैंने ली है हरी मिर्ची। मिर्ची आप अपने अकॉर्डिंग यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक पैन में पानी को गर्म होने के लिए रख दिया है और पालक के पत्तों को मैंने अच्छी तरह से धो लिया है और ये पालक के पत्ते हम इस गर्म पानी में डाल देंगे और हमें इसे केवल दो मिनट तक पकाना है, बहुत ज़्यादा हमें नहीं पकाना है। पालक का कच्चापन निकल जाए बस इतना ही हमें पकाना है। तो अब हम इस पालक को झटपट डाल देंगे ठंडे पानी में। इससे क्या होगा कि इस एक तो ये जल्दी से ठंडा हो जाएगा और इसका जो हरापन होता है वो एकदम बरकरार रहेगा, वो डल नहीं होगा। तो यहाँ पर मैंने एक मिक्सी का जार लिया है। अब इसमें हम डाल देंगे जो हमने पालक बॉईल करके रखा था और डाल देंगे साथ ही हरी धनिया और पुदीना के पत्ते और इसमें अब हम डाल देंगे हरी मिर्ची। अदरक को मैंने कट कर लिया है और साथ ही डाल देंगे लहसुन और इसमें डाल देंगे थोड़ा सा पानी और इसे मिक्सी में बहुत अच्छी तरह से हम पीस लेंगे। तो इसका हमें एक बहुत ही फाइन पेस्ट बनाना है, ये बिल्कुल भी दरदरा नहीं होना चाहिए। तो इसे मैंने एक कटोरी में निकाल लिया है और आप यहाँ पर देख सकते हैं कितना अच्छा एक फाइन इसका पेस्ट बनकर तैयार हुआ है। तो यहाँ पर मैंने आधी कटोरी दही ली है, इसे हम विस्क की हेल्प से अच्छी तरह से फेंट लेंगे ताकि एकदम क्रीमी हो जाए। तो देखिए ये दही हमारी फिट चुकी है अच्छे से। तो अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा जीरा, ये भुना हुआ जीरा है। और अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा चाट मसाला और साथ ही इसमें डाल देंगे थोड़ा सा काला नमक। तो चाट मसाला जो होता है उसमें भी नमक होता है, इसलिए मैंने काला नमक बहुत थोड़ा सा इसमें डाला है। और अब हम इसमें डाल देंगे जो हमने chutney का पेस्ट बनाकर तैयार किया था, दो चम्मच हम डाल देंगे और इसे भी हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसे हमें तब तक फेंटते रहना है जब तक दही की दही और chutney आपस में अच्छी तरह से मिक्स ना हो जाए। तो हम इसे इसी तरह से कॉन्टिन्यूसली फेंटते रहेंगे। तो देखिए chutney हमारी परफेक्टली बनकर तैयार है। यहाँ पर हम इसमें नमक टेस्ट कर लेंगे। अगर आपको लगता है नमक कम है तो इसमें थोड़ा सा नमक ऐड कर दीजिए, बट हमारी chutney परफेक्टली बनकर तैयार है, हमें इसमें कुछ भी ऐड नहीं करना है। और देखिए कितनी क्रीमी chutney हमारी बनकर तैयार हुई है।
ये जो बचा हुआ पेस्ट है इसे हम रख देंगे फ्रिज में और जब भी आपको chutney बनाना हो इसे फ्रिज से निकाल कर इसी प्रोसीजर के साथ chutney बनाकर तैयार कर लेंगे। तो है ना कितनी इजी रेसिपी इंस्टेंट chutney बनाने की। आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी अपने सजेशन मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं। और अगर आपको रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक का बटन हिट करना ना भूलें। मैं फिर मिलूंगी एक और आपकी पसंदीदा रेसिपी के साथ। तब तक के लिए ख्याल रखिए अपना और अपने अपनों का। Bye bye.